विदेशी बाजारों में गिरावट के रुख के बीच देश भर के तेल तिलहन बाजारों में मंगलवार को सोयाबीन, सीपीओ, सरसों, पामोलिन और बिनौला सहित सभी तेल व तिलहनों में भाव घटाकर बोले गए। मंडियों में भाव नीचे आने से किसान मूंगफली की बिक्री करने में आनाकानी कर रहे हैं। जानकारों का कहना है कि मलेशिया एक्सचेंज में एक दशमलव सात पाँच फीसदी की गिरावट है, जबकि शिकागो एक्सचेंज में फिलहाल शून्य दशमलव आठ प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है। विशेषज्ञ कहते हैं कि सोयाबीन की नई पैदावार आने से वायदा कारोबार में कीमतें घटने से सोयाबीन सीड और सोयाबीन तेल के भाव नीचे आ गए हैं। इस गिरावट का असर सभी खाने के तेलों पर भी देखने को मिल रहा है। सरसों सीड की कीमतें इस साल रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंचने से किसानों ने इस बार सरसों की बिजाई जमकर की है। सरसों की नई फसल फरवरी मार्च में आने की संभावना है। इस बार देश में सरसों की पैदावार 100 लाख टन को क्रॉस करने का अनुमान है। यदि ऐसा हुआ तो सरसों व सरसों तेल के दामों में अच्छी गिरावट आने की संभावना है। गौरतलब है कि बीते सीजन में सरसों मिल डिलीवरी बयालीस प्रतिशत तेल कंडीशन के भाव ऐतिहासिक ऊंचाई यानी उन्यासी सौ रुपए प्रति क्विंटल के आसपास पहुंच गए थे। हालांकि वर्तमान में सरसों कंडीशन बयासी सौ रुपए प्रति क्विंटल के करीब आ गई है। जानकार बताते हैं कि नई फसल आने पर सरसों सीड की कीमतों में अच्छी खासी गिरावट आ सकती है।